हेलो फ्रेंड्स ये जो एक नया टॉपिक मैं आपके लिए लेके आई हूँ राइट एंड बर्न टॉपिक के बारे में आज मैं डिस्कस करूँगी आप लोगों के साथ कि आखिर राइट एंड बर्न थेरेपी क्यों यूज़ की जाती है। अब कुछ लोग हैं जो बोलते नहीं हैं ज़्यादा, ठीक है, चुप रहते हैं तो क्या होता है, जब वो अपने इमोशंस को बाहर नहीं निकालते, स्पेशली जो बॉयज़ होते हैं, वो मतलब गर्ल्स तो रो लेती हैं या बोल लेती हैं, बट you know कई लोग ऐसे होते हैं जो चुप रहते हैं और बोलते नहीं हैं, इमोशंस को अंदर दबा देते हैं, सप्रेस कर देते हैं और कल को उसका जो है बैड इफेक्ट उनकी हेल्थ में देखने को मिलता है इन फ्यूचर, राइट। किसी चीज़ तरीके का ब्लॉकेज, स्पेशली अगर आप असेंशन प्रोसेस में हैं तो ब्लॉकेज का काम करता है ऐसे सुप्रेस्ड इमोशंस जो होते हैं। और दूसरी बात, ये बॉडी पेन्स या किसी बीमारी के रूप में जो है वो चीज़ें निकल निकल के फ्यूचर में सामने आती हैं। तो आपको ठीक है, मैं आपको आज इजी वे बताने वाली हूँ कि अगर आपको ठीक है बात करना नहीं पसंद या अपने इमोशंस को किसी को दिखाना नहीं पसंद, तो आप एक डायरी लगा सकते हैं, एक पेन और कॉपी लगा सकते हैं और उस पर आप जो लिखना चाहते हैं, जो भी आपके अंदर के इमोशंस हैं उसे एक बार लिख दीजिए, ठीक है। लिख दिया, उसके बाद अगर आप उसे जलाना चाहते हैं तो जला सकते हैं पेपर को, ठीक है। तो write and burn therapy use की जाती है, वैसे तो ये मैनिफेस्टेशन के लिए भी यूज़ की जाती है कि अगर आपको कोई अपनी विश जो है फुलफिल करनी हो, बट मैं क्या प्रेफर करती हूँ, स्पेशली जो फुल मून और न्यू मून होता है उस दिन हमारे जो अंदर के सुप्रेस्ड इमोशंस हैं वो बाहर आते हैं, ठीक है। हमारी लड़ाई हो जाती है किसी से या किसी बात का भी इम्बैलेंस इमोशनल लोचा आप फील करते हैं ड्यूरिंग न्यू मून और फुल मून, तो उस टाइम पीरियड में आपको जो है एक पेपर उठाना है। आपको पता है आपको गुस्सा आ गया, ट्रिगर हो गया, लड़ाइयाँ हो रही हैं, कुछ भी हो रहा है, बल्कि मेंटली पीस नहीं है, तो आप एक पेपर उठाइए, जो जो आपके अंदर जो भी आ रहा है उस वक्त स्पेशली, ठीक है, जो भी अंदर से निकल रहा है गुस्सा, वो लिख दीजिए, आप पेपर पे लिख दीजिए और लिखने के बाद उसे जला दीजिए या फेंकना चाहते हैं जो भी, बस आपने उस चीज़ को अंदर से बाहर निकालना है, ठीक है। और जब आप ऐसे करते हैं तो किसी ना किसी वे में वो आपको हीलिंग की तरह काम करता है, आपके लिए हीलिंग का काम करता है। जो भी अंदर की नेगेटिविटी होती है वो निकल जाती है और आपको एक तरीके से ये थेरेपी जो है हील करती है। तो ये तो बात रही कि burn write and burn therapy होगी कि किस तरीके से आप अपने सुप्रेस्ड इमोशंस को निकाल के फेंक सकते हैं बिना किसी को बताए, ठीक है, जताए। तो वो आपकी एक तो पर्सनल तरीका हो गया। दूसरा, मैनिफेस्टेशन की जो टेक्निक है using the write and burn therapy, उसमें क्या किया जाता है कि आप अपने कोई भी uh, जो डिज़ायर होती है वो आप लिख देते हैं और उसको कैंडल पे इस इंटेंशन के साथ जला देते हैं। इंटेंशन ये डालते हैं कि ये जो मेरी डिज़ायर है ये पूरी होगी, ठीक है। तो इस तरीके से वो भी एक टेक्निक है, आप सर्च भी कर सकते हैं यूट्यूब पे, तो वो भी आप कर सकते हैं during full moon and new moon. तो वैसे बेसिकली मैं जो है हीलिंग पर्पस के लिए इस थेरेपी को कारगर जो है मानती हूँ और उसके लिए यूज़ करती हूँ। आप लोग भी इसका बेनिफिट उठा सकते हैं राइट? तो या ये छोटी सी वीडियो थी burn write and burn therapy पे। Okay friends, bye bye.